बहुत स्वागत अभिनंदन आपका इंडिन टीवी निउस पर मैं हूँ जिनायद आपके साथ खाना बनाते समय सिलिंडर में विस्पोर्ट से बड़ा हाथसा विस्पोर्ट से दो घर डहने के चलते 15 लोग मलवे में दबे आठ लोगों के दबने से हाथसे में हुई मौंत वहीं साथ घायल लोगों को अस्पताल में कराया गया है भरती मृतकों में चार बच्चे दो महिलाएं और दो पुरुष शामिल हैं नूरूल हसन के मकान में विस्पोर्ट से दो घर हुए जमी दोज घायलों का जिला अस्पताल में चल रहा है इलाच तब में शाज़ Selfie कर गो दिलाच कि यहां पे जाएल 112 प्राप गुई कि एक स्विंडर ब्लास के बाद एक मकान की छत वो गिर गई है इस सूचना पे अच्काल पुलिस पोर्ट के साथ नहीं पहुंचा है आई जी महादे भी यहां पहुंचे एवं तमाब पोर्ट को इसा अत्रताशन पुलिस यहां पे राहत बचाव कारे में अब तक 14 लोगों को निगाल लिया गया है सभी को अस्पताल भीजा गया है इसमें की साथ लोग स्कुषल है इलाज उनका चल रहा है और बाकी साथ लोगों को मृत गोशित किया गया है इसमें दो पुरुष दो महिलाएं यहों बाकी बच्चे हैं और बास्त के बाद में मकान की छत किरना बताया गया है हमने बाकी पीमो फॉरेंट से किजादी को भी यहां पे बुला लिया है बाकी जांच भी हमारी चलेगी प्रायोटी हमारी राहत बचावकारी की है वो लो उसमें हम लोग लगे हुए भी मंतर योगि आदितिनाथ ने दुरगटना का लिया अजुरंग्या दुरगटना में इमरित हुए लोगों की प्रति व्यक्त किया गहराशोक सीम ने शोक संतप्त परिजनों के प्रती अपनी सम्मिदनाएं व्यक्त करते हुए अधिकारियों को तेजी से राहत और बचाव कारे करने के निर्देश दिये हैं सीम योगी अधितनाथ ने घायलों का समुचित उपचार कराने के निर्देश देदे हुए जिला अधियागारी को दुरगटना के कारणों की जाज कराकर आख्या उपलब्द कराने के लिए भी आदेशित किया है वजीर का इस्थाना शेत्र के टिकरी गाउं में हुआ विस्फोर्ट दोस्तो इसी तरह के देश दुनिया से जड़ी और अपने आसपस के हर खबर को जानने के लिए देखते रही है इंडियन टीवी नियोज और जल्दी से मारा चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद